Hello and welcome everyone, welcome to Adda 24/7। मैं परीक्षित आप सभी का स्वागत करता हूं अड्डा 24/7 के इस प्लेटफॉर्म पे। और आज हम बात करेंगे कि CUET PG का जो एग्ज़ाम है एग्रीकल्चर साइंसेज का, उसके syllabus के बारे में, उसका syllabus क्या रहने वाला है, उसका डिटेल्ड syllabus क्या है, इस वीडियो में हम आज हम बात करने वाले हैं। इससे पहले वीडियो में हालांकि आपको एक syllabus का ओवरव्यू दे दिया गया था, लेकिन बच्चों में बहुत कंफ्यूजन रहता है कि CUET PG में सर syllabus को बहुत ज़्यादा डिफाइन नहीं किया गया है, यानी कि syllabus जो रिलीज़ किया गया ऑफिशियल, उसमें सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट एग्रोनॉमी या soil science as it is दे दिया गया है, लेकिन नहीं बताया गया कि सॉइल साइंस एग्रोनॉमी में क्या-क्या टॉपिक पूछे जाएंगे। ये सब्जेक्ट्स अपने आप में ही दोस्तों बहुत ही मेजर सब्जेक्ट हो जाते हैं और इनमें भी अगर आपको ना पता चले कि ना आइडिया हो कि क्या-क्या पूछा जाएगा तो बच्चों में बहुत ही कंफ्यूजन हो जाती है। तो उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम ये वीडियो आपका लेके आए हैं, जिसमें हम बात करेंगे कि सब्जेक्ट्स के अंदर क्या-क्या मेजर टॉपिक हो सकते हैं जिनके क्वेश्चन दोस्तों आपके बन सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में और जानते हैं क्या रहेगा सब्जेक्ट आपका। तो syllabus का जो ओवरव्यू है वो आपको पिछले वीडियो में दिया गया था, एक बार फिर से आपको रिवाइज करा देता हूं कि syllabus में आपके दोस्तों एग्रोनॉमी, एग्रोनॉमी के बाद genetics and plant breeding, plant breeding के बाद soil science, soil science and agriculture chemistry, plant physiology, horticulture, entomology, agriculture economics, mycology and plant pathology, agriculture engineering and statistics, agriculture extension education. तो ये सब्जेक्ट्स आपके CUET PG exam में पूछे जा रहे हैं और इनसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो बच्चे कंफ्यूज थे कि इतने से syllabus में हम कैसे पता कर पाएंगे, क्योंकि ये एग्रोनॉमी, जेनेटिक्स, ये एंटोमोलॉजी, ये अपने ही आप में बहुत ही ब्रॉड, बहुत ही डिटेल चीज़ें हैं, तो इनको एक पोर्शन में कवर करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो थोड़ा सा हम आपको आसान कर देंगे कि ये बता के कि क्या-क्या मेन टॉपिक रह सकते हैं जिनसे क्वेश्चंस आपके बनेंगे दोस्तों। तो चलिए, तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एग्रोनॉमी की। एग्रोनॉमी जो है किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम में आप अगर बैठते हैं, किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम में आप तैयारी करते हैं, तो एग्रोनॉमी जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका इस एग्जाम में निभाता है। हर एग्जाम में एग्रोनॉमी को आप कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर का बैकबोन अगर कोई है तो वो है एग्रोनॉमी। तो एग्रोनॉमी एक बहुत ही मेजर पोर्शन है, तो पूरा तो दोस्तों नहीं कवर कर सकते हम, लेकिन हम आपको ये बता सकते हैं कि क्या-क्या मेजर चीज़ें हैं जिनको आपको पढ़ना ज़रूरी है और जिनसे क्वेश्चंस बनने वाले हैं, और क्या आपको नहीं पढ़ना है दोस्तों, ये भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो बने रहिए।
तो एग्रोनॉमी में सबसे पहले हम बात करेंगे definition and history of agriculture and agronomy की। तो सबसे पहले अगर आप एग्रोनॉमी पढ़ रहे हैं दोस्तों तो एग्रोनॉमी की डिफिनीशन आपको पता होना चाहिए और क्या उसकी हिस्ट्री है, यानी कि कैसे क्वेश्चन बनेंगे हिस्ट्री से कि कहाँ से एग्रोनॉमी स्टार्ट हुआ, सबसे पहली जो क्रॉप थी वो क्या थी, कहाँ उगाई गई थी, ये सब क्वेश्चन एग्रोनॉमी की हिस्ट्री में दोस्तों <coughs> आ जाते हैं। तो डिफिनीशन आपको एग्रोनॉमी की पता होनी चाहिए कि एग्रोनॉमी में हम क्या अध्ययन करते हैं, एग्रोनॉमी में फसलों उत्पादन का अध्ययन करते हैं दोस्तों। उसके बाद आता है प्रिंसिपल्स ऑफ एग्रोनॉमी। क्या आता है दोस्तों? Principles of agronomy. तो एग्रोनॉमी में प्रिंसिपल्स क्या-क्या होते हैं, एग्रोनॉमी पढ़ने के लिए हम लोग को कौन-कौन से सिद्धांतों को ध्यान में रखना चाहिए, तो ये सब प्रिंसिपल्स ऑफ एग्रोनॉमी में आ, आ जाएगा। तो प्रिंसिपल्स आपको पढ़ने पड़ेंगे एग्रोनॉमी के। उसके बाद आता है scope and importance of agronomy. Agronomy का स्कोप क्या है, कहाँ है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, इस टॉपिक से भी आपके क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं, क्योंकि एग्रोनॉमी का स्कोप और इंपॉर्टेंस पढ़ रहे हैं अगर आप, तो उससे बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए और बेसिक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कुछ पेपर में। उसके बाद बहुत ही मेजर चीज आ जाती है दोस्तों, cropping season of India. India में जो क्रॉप्स हैं वो किस किस सीजन पे कैसे उगाई जाती है। जैसे मेन सीजन की अगर हम बात करें मेनली, तो रबी, खरीफ और जायद जो सीजन होते हैं, तो इन्हीं के बारे में आपको डिटेल में पढ़ना है कि किस सीजन में कौन सी क्रॉप उगाई जाती है, किस क्रॉप की क्या कंडीशन होती है जो इस सीजन में उगाई जाती है, ऐसा क्या होता है कि ये क्रॉप इस सीजन में ही उगाई जा सकती है, दूसरे सीजन में नहीं उगाई जा सकती। तो ये सब चीज़ें जानने के लिए आपको क्रॉपिंग सीजन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इनसे भी क्वेश्चंस एग्रोनॉमी में बनेंगे दोस्तों। उसके बाद हम लोग बात करते हैं क्रॉपिंग पैटर्न आपको पढ़ना पड़ेगा। दोस्तों हर चीज़ का एक पैटर्न होता है, हमारी टी शर्ट का भी एक पैटर्न होता है, या हम जो कपड़े पहनते हैं या जो एग्जाम आप दे रहे हैं उसका भी एक पैटर्न है। तो ऐसे ही क्रॉप का भी एक पैटर्न होता है दोस्तों। तो क्रॉप पैटर्न जानने के लिए आपको क्रॉपिंग पैटर्न पढ़ना पड़ेगा, क्रॉपिंग स्कीम्स क्या-क्या होती है, क्रॉपिंग स्कीम पढ़ना पड़ेगा आपको, फिर क्रॉपिंग सिस्टम भी आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। क्रॉपिंग सिस्टम क्या होता है, इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। फिर बात करते हैं हम लोग एग्रोनॉमी में एग्रोमेट्रोलॉजी की। एग्रोमेट्रोलॉजी क्या होता है दोस्तों? एग्रोमेट्रोलॉजी होता है मौसम विज्ञान। अगर आप फसल उत्पादन कर रहे हैं दोस्तों तो मौसम की भी जानकारी आपको होनी चाहिए, क्योंकि मौसम में कब बदलाव आ जाता है, कब बारिश होने वाली है, कब नहीं, कब धूप आने वाली है, ये सब आपको अगर नहीं पता होगा दोस्तों तो आप क्रॉप कैसे अच्छे से ग्रो कर पाएंगे। तो इसीलिए मेट्रोलॉजी पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है और इससे भी क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में बनते हैं दोस्तों।
उसके बाद क्रॉप उगाने के लिए बहुत ही मेजर चीज जो है वो इरिगेशन एंड वाटर मैनेजमेंट होता है। तो इरिगेशन और वाटर मैनेजमेंट से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं कि कैसे आप वाटर का मैनेजमेंट कर सकते हैं, कैसे इरिगेशन देते हैं, कौन सी क्रॉप में कितनी इरिगेशन देनी चाहिए, किस क्रॉप में ज़्यादा इरिगेशन और किस क्रॉप में कम इरिगेशन की ज़रूरत होती है। तो इस टाइप से क्वेश्चंस आपको, जैसे मान लीजिए आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा गेहूं में कितनी इरिगेशन या कितनी सिंचाई देनी चाहिए, तो आपको इरिगेशन में पढ़ना पड़ेगा और आपको ये पता होना चाहिए दोस्तों। उसके बाद अगर हम बात करें सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की, तो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर भी आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। सस्टेनेबल एग्रीकल्चर आजकल बहुत इससे क्वेश्चन बनते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्रोनॉमी का टॉपिक है, तो ये भी आपको कवर करना पड़ेगा अपने एग्जाम के लिए। फिर एग्रोनॉमी की सबसे मेजर चीज आ जाती है जो है different type of crops and their cultivation, यानी कि एग्रोनॉमी अगर आप पढ़ रहे हैं तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आपको crops, field crop, cereal crop, pulse crop, oil seed crop, तरह तरह की क्रॉप्स और उनके बारे में डिस्क्रिप्टिव चीज आपको पढ़नी पड़ेगी, जिससे क्वेश्चंस बहुत बनते हैं। किसी भी एग्जाम्स में आपसे किसी भी किसी भी क्रॉप की आपसे सीड रेट पूछी जा सकती है, किसी भी क्रॉप्स का आपसे टेम्परेचर पूछा जा सकता है। <coughs> तो ये सब जानने के लिए आपको पूरी पूरी क्रॉप्स बहुत अच्छे से कवर करके पढ़नी पड़ेगी दोस्तों। चलिए, तो एक्सेट्रा में और भी कुछ टॉपिक आ जाते हैं, क्योंकि एग्रोनॉमी अपने आप में बहुत ही बड़ा पोर्शन है दोस्तों, तो सारी चीज़ें तो हम यहाँ पे नहीं ला सकते हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो आपके सामने यहाँ पे शो हो रहे हैं, वो आपके सामने आपको बताए जा रहे हैं कि कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनने की संभावना होती है दोस्तों। तो चलिए, तो एग्रोनॉमी के बाद हम लोग बहुत ही मेजर चीज की बात करते हैं जिस सब्जेक्ट का नाम है जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग दोस्तों। तो जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग में क्या-क्या टॉपिक मेजर हो सकते हैं जिनसे क्वेश्चन बनने वाले हैं, तो definition and introduction of genetics, cell and cell division, ये, ये दो टॉपिक अलग-अलग हैं बच्चों। सबसे पहले डिफिनीशन एंड इंट्रोडक्शन, ये तो हर सब्जेक्ट में, कोई भी सब्जेक्ट अगर आप पढ़ रहे हैं तो उसकी डेफिनेशन और उसकी हिस्ट्री, उसका एक बेसिक इंट्रोडक्शन तो आपको पता ही होना चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन तो हर सब्जेक्ट से हर एग्जाम में बनते ही बनते हैं दोस्तों। तो उसके बाद सेकंड चीज की अगर हम बात करें तो cell and cell division. Cell क्या होती है? सेल यानी कि कोशिका, कोशिका क्या होती है, और सेल डिवीजन यानी कि कोशिका का विभाजन। ये दोनों बहुत ही मेजर इसके टॉपिक हैं जो आपको हर एग्जाम में काम आने वाले हैं। कोशिका विभाजन भी आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद आ जाता है क्रोमोसोम्स यानी कि गुणसूत्र। क्रोमोसोम्स का आपको क्रोमोसोम्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा। क्रोमोसोम्स क्या होते हैं, क्रोमोसोम्स कितने होते हैं, कौन सी क्रॉप में कौन से कितने क्रोमोसोम होते हैं या कितने पेयर ऑफ क्रोमोसोम किस क्रॉप में होते हैं, ये जानने के लिए आपको क्रोमोसोम्स के बारे में भी पढ़ना पड़ेगा। तो उसके बाद और ह्यूमन में ह्यूमन में कितने पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं दोस्तों, ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर उसके बाद Mendelian genetics and Mendel's law, यानी कि मेंडल का जेनेटिक्स पे क्या विचार था, क्या तर्क था और उनके क्या-क्या लॉ थे, तो मेंडल्स के लॉ को आपको डिटेल में इस एग्जाम में पढ़ना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ से बहुत ही क्वेश्चंस बनाए जाते हैं कि मेंडल ने किस प्लांट पे अपना प्रयोग किया था या मेंडल ने इस प्लांट पे अपना प्रयोग क्यों किया था, ये सब बेसिक चीज़ें इसमें आ जाती हैं दोस्तों। उसके बाद बात करते हैं प्लांट ब्रीडिंग की। प्लांट ब्रीडिंग यानी कि प्लांट की ब्रीडिंग कैसे होती है, इसकी बारी, इसके क्या प्रोसीजर होते हैं, क्या-क्या इसमें स्टेप्स होते हैं, ये आपको पढ़ने पड़ेंगे दोस्तों। Pollination and its type, pollination यानी कि परागण, परागण क्या होता है और इसके क्या-क्या टाइप्स होते हैं दोस्तों। सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है, क्रॉस पॉलिनेशन क्या होता है, ये सब पॉलिनेशन आपको पढ़ने पड़ेंगे दोस्तों। उसके बाद एक टॉपिक आता है म्यूटेशन। म्यूटेशन यानी कि उत्परिवर्तन। म्यूटेशन को हिंदी में कहते हैं दोस्तों उत्परिवर्तन, यानी कि suddenly heritable change in the characteristics of chromosomes. Mutation में ये सब चीजें आपको म्यूटेशन में पढ़नी पड़ेंगी। फिर उसके बाद आ जाता है DNA and RNA, the most important topic. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर कोई है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इससे बनते हैं कि डीएनए क्या होता है, डीएनए की खोज किसने की थी, आरएनए क्या होता है, आरएनए के टाइप्स क्या होते हैं, इनसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। फिर आता है प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स। प्लांट की ग्रोथ करने के लिए कौन-कौन से रेगुलेटर्स होते हैं, उनका क्या काम होता है, किस रेगुलेटर का क्या फंक्शन होता है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आ जाता है हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, क्या होता है हाइब्रिड और क्या होता है हाइब्रिडाइजेशन यानी कि संकरण, और एक्सेट्रा में कई टॉपिक इसके अंदर भी आ जाते हैं जो कि छोटे-छोटे आपको पढ़ने की जरूरत है। उसके बाद हम लोग दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, जो है नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात करते हैं, जो है soil science and agriculture chemistry. Agriculture दोस्तों अपने आप में बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट है, तो इसको तो जितना पढ़ा जाए उतना कम है। तो इसमें अगला टॉपिक आ जाता है soil science and agriculture chemistry. तो सॉइल साइंस दोस्तों क्या होता है, सॉइल साइंस में मिट्टी से जुड़े हुई चीज़ों के बारे में या मिट्टी के बारे में, उसका क्लासिफिकेशन के बारे में या उसका स्ट्रक्चर और उसका सब चीज़ के बारे में बात करते हैं, तो वो होती है सॉइल साइंस। अब सॉइल साइंस में आपको इस एग्जाम के लिए क्या-क्या पढ़ना जरूरी है, तो सॉइल साइंस डेफिनेशन और इंट्रोडक्शन तो आपको हर चीज़ का पता ही होना चाहिए दोस्तों कि सॉइल साइंस क्या है, सॉइल साइंस की डेफिनेशन क्या है, soil is a nutrients bin ऐसा बोला जाता है, तो ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। तो soil origin and weathering, soil की उत्पत्ति, ओरिजिन का मतलब होता है उत्पत्ति, और यहाँ पे आ जाती वेदरिंग। वेदरिंग यानी कि वेदरिंग क्या होता है, वेदरिंग प्रोसेस क्या है, कैसे सॉइल का निर्माण होता है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर आ जाता है प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल, यानी कि गुण, सॉइल की प्रॉपर्टीज क्या-क्या होती हैं, ये भी आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। फिर आ जाता है सॉइल कोलाइड्स। <clears throat> सॉइल कोलाइड्स क्या होता है, क्या डेफिनेशन होती है, क्या-क्या होता है इसके अंदर, ये सब भी आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। फिर soil water and air, soil water and air क्या होता है, सॉइल में वाटर एयर दोनों ही पाए जाते हैं। अच्छा, थोड़ा सा एक मिनट लेके आपको सॉइल का कंपोजिशन बता देता हूं यहीं पे कि सॉइल में होता क्या-क्या है। तो सॉइल में 25% होता है वाटर और 25% होता है एयर और 25% बाकी के 45% में होता है मिनरल और 5% में होता है ऑर्गेनिक मैटर। तो सॉइल के कंपोजिशन होता है, सॉइल में क्या-क्या होता है, 25% में आपका वाटर होता है, 25% एयर और 45% मिनरल और 5% में ऑर्गेनिक मैटर। तो सॉइल वाटर एंड एयर ये पढ़ना पड़ेगा आपको। और सॉइल्स ऑफ इंडिया, भारत में कौन-कौन सी सॉइल पाई जाती हैं, कहाँ-कहाँ पाई जाती हैं, क्या-क्या उसमें ग्रो हो सकता है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद आता है सॉइल फर्टिलिटी। सॉइल फर्टिलिटी क्या होती है, फर्टाइल सॉइल क्या होती है, कैसे बनती है, कैसे नॉन फर्टाइल को फर्टाइल सॉइल बनाया जा सकता है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए दोस्तों। फिर आता है सॉइल प्रोडक्टिविटी, यानी कि मृदा की उत्पादकता। मृदा उत्पादकता क्या होता है और फर्टिलिटी को कहते हैं उर्वरता। तो मृदा उत्पादकता और उर्वरता दोनों ही आपको इस एग्जाम में पढ़नी पड़ेंगी दोस्तों। Manure and fertiliser, manure and fertiliser क्या होता है, दोनों में क्या अंतर होता है, अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एक नेक्स्ट वीडियो में आपको जरूर एक्सप्लेन करेंगे कि मैन्योर और फर्टिलाइजर में क्या डिफरेंस होता है, दोनों के क्या-क्या यूज होते हैं, तो ये सब भी आपको पढ़ना जरूरी है। प्लांट न्यूट्रिएंट्स, प्लांट के लिए जो न्यूट्रिएंट्स आवश्यक होते हैं उनके बारे में, सारों का क्या फंक्शन होता है, सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स का अलग-अलग फंक्शन होता है, उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, तो ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आता है प्रॉब्लमेटिक सॉइल्स, यानी कि सॉइल कौन-कौन सी प्रॉब्लमेटिक सॉइल होती हैं, उनको कैसे दूर किया जाता है, ये सब इसमें आपको जानना है। उसके बाद आता है बायो फर्टिलाइजर, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बायो फर्टिलाइजर, यानी कि जैव उर्वरक। जैव उर्वरक क्या-क्या होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, कहाँ प्रयोग किए जाते हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए। उसके बाद नाइट्रोजन फिक्सेशन का प्रोसीजर क्या होता है, ये आपको पता होना चाहिए। सॉइल प्रोफाइल क्या होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सॉइल प्रोफाइल क्या होती है, कौन-कौन से होरिजोन्स होते हैं उसमें, क्या-क्या उनका वर्क होता है, कैसे उनका निर्माण होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए दोस्तों। उसके बाद आता है सॉइल पीएच। सॉइल पीएच क्या होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर आता है रॉक्स। पीएच स्केल जो होता है वो एक से चौदह तक होता है, मैं आपको बता देता हूँ। सात से कम वाली क्या होती हैं और सात से ज़्यादा वाली कौन सी होती है, उनका क्या पीएच स्केल होता है ज़रूर बताइएगा कमेंट में। उसके बाद आता है रॉक्स। रॉक्स क्या होती हैं, कितने टाइप की होती हैं, किस रॉक से कौन सी सॉइल बनती है या क्या होता है प्रोसीजर, ये भी आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा। सॉइल इरोजन क्या होता है, यानी कि सॉइल का इरोजन कैसे होता है, किस किस प्रोसेस से होता है, इससे भी क्वेश्चन आपके बनते हैं। और सॉइल सैंपलिंग, यानी कि अगर सॉइल का आपको टेस्ट कराना है तो उसका सैंपल अगर आपको लेना है तो उसका क्या प्रोसीजर होता है, सैंपल लेने का तरीका क्या होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए। और सॉइल सैंपलिंग कैसे करते हैं आपको नहीं पता है तो आपको अगली वीडियो में ज़रूर बताया जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें, सब्जेक्ट आता है हमारा प्लांट फिजियोलॉजी। प्लांट फिजियोलॉजी भी एक मेजर भूमिका इसमें निभाता है, जिसमें आपको डेफिनेशन और इंट्रोडक्शन तो पता होना ही चाहिए। उसके बाद आता है टाइप ऑफ एब्जॉर्प्शन ट्रोपिज्म, ये भी एक मेजर टॉपिक है, इस, इसके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा और इससे भी क्वेश्चंस बनते हैं। और एक मेजर चीज़ है जो है फोटोसिंथेसिस, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से आपको पता होना चाहिए कि फोटोसिंथेसिस क्या होता है। आपने बचपन में खूब पढ़ा होगा कि प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, इसका क्या प्रोसीजर होता है, कौन-कौन इसमें भूमिका निभाता है या क्लोरोफिल का क्या काम होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आता है रिस्पायरेशन, भी आपको पता होना चाहिए। फिर आता है comparison between C three plant and C four plant. कौन-कौन से plant, C three plant and C four plant, दोनों क्या होते हैं, इनमें क्या डिफरेंस होता है, ये आपको पता होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। फिर आ जाता है ट्रांसपायरेशन, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, इसके बारे में भी ट्रांसपायरेशन क्या होता है, क्या प्रोसीजर होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर आता है फोटो पीरियोडिज्म, दीप्तिकाल और वर्नलाइजेशन, <coughs> बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। एंजाइम्स, कौन कौन से एंजाइम्स होते हैं, क्या भूमिका निभाते हैं प्लांट्स में, ये आपको पता होना चाहिए, इसके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा। Growth hormones and growth regulators, growth regulator है, ग्रोथ हार्मोन्स क्या क्या होते हैं, इनका क्या क्या फंक्शन होता है, ये सब इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट बात हम करते हैं दूसरा जो अगर मेजर टॉपिक जो एग्रीकल्चर का रहता है, जो मुख्य भूमिका एग्रीकल्चर में निभाता है, वो होता है दोस्तों हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर यानी कि उद्यान विज्ञान, उद्यान विज्ञान। तो हॉर्टिकल्चर के अंदर सबसे पहले हॉर्टिकल्चर का इंट्रोडक्शन आता है और इंस्टीट्यूट। यहां से क्वेश्चन दोस्तों बहुत बनते हैं, रिसर्च, रिसर्च स्टेशन या रिसर्च केंद्र जो भी कह लो आप, शोध केंद्र कह सकते हो आप हिंदी में, शोध केंद्र हो गया, या जो भी इंस्टीट्यूट हैं हॉर्टिकल्चर रिलेटेड, वो आपको कहाँ सिचुएटेड हैं, कहाँ स्थित हैं, वो आपको पता होना चाहिए। यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनता है। और <coughs> plant propagation method, plant propagation के कौन-कौन से मेथड होते हैं, कैसे कैसे किस क्रॉप में कौन सा मेथड अपनाया जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनेंगे। फिर आता है cultivation of fruits crop. Fruit crop कौन-कौन सी होती है, किनका कल्टीवेशन कैसे किया जाता है, क्या सीड रेट रहता है, तो कौन सा खाने वाला भाग होता है किसी फल का, ये सब क्वेश्चंस आपके बनते हैं। कल्टीवेशन ऑफ वेजिटेबल क्रॉप यानी कि सब्जियों वाली, सब्जियों वाली फसलों का भी आपको, सब्जियों का भी अध्ययन करना होगा और इसमें आपको फलों का भी अध्ययन करना होगा, ठीक है। ऑर्नामेंटल क्रॉप्स जो होती हैं आपकी सजावटी, उनका भी अध्ययन करना होगा। प्लांटेशन क्रॉप जो होती हैं उनका भी अध्ययन करना होगा। फिर होगा पैकेजिंग एंड प्रोसेसिंग, जो फूड्स की पैकेज और प्रोसेसिंग होती है, इससे भी कई बार क्वेश्चंस पूछा जाता है, कई बार टेम्परेचर्स पूछे जाते हैं, तो ये सब आपको पढ़ना है, बहुत अच्छे से इसका जानकारी आपको होनी चाहिए। फिर आ जाता है पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी, यानी कि पोस्ट हार्वेस्ट का मतलब क्या है दोस्तों, हार्वेस्टिंग के बाद। पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी में क्या होता है, हार्वेस्टिंग के बाद जो भी चीज़ें अपनाई जाती है वो पोस्ट हार्वेस्टिंग टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आ गई। उसके बाद फ्रूट टाइप्स, यानी कि कौन से फल में फल का टाइप कौन सा होता है, एडिबल पार्ट कौन कौन से होते हैं, यानी कौन से फल में खाने वाला भाग ही कौन सा होता है, ये सब आपको हॉर्टिकल्चर के अंदर पता होना चाहिए। इतना अगर आप हॉर्टिकल्चर में पढ़ लेते हैं तो आप क्वेश्चन बहुत हद तक क्वेश्चन आप उसमें सॉल्व कर देंगे। तो ये हमने जाने कुछ सब्जेक्ट्स कि क्या-क्या सब्जेक्ट्स मेजर। अभी एक पार्ट में आपको मैंने आधा syllabus डिफाइन किया है कि CUET PG में आधा syllabus क्या-क्या है उसको एकदम डिस्क्राइब किया है। ये टॉपिक्स जो आपको मैंने बताए हैं ये अगर आप पढ़ लेते हैं तो सीयूईटी में बहुत अच्छा स्कोप कर पाएंगे, आप बहुत ही अच्छा स्कोर करेंगे तो बहुत अच्छा आपको ड्रीम्ड आपका जो कॉलेज आपका यूनिवर्सिटी होगा वो आपको मिलेगा दोस्तों। तो बाकी के जो बचे हुए सब्जेक्ट पांच हैं वो आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही बताया जाएगा कि उनमें भी कौन-कौन से मेजर टॉपिक हैं वो आपको पढ़ने हैं। और अगर आपको और ज़्यादा इसके बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में लिखते रहिए, जो जो टॉपिक आप कमेंट में बताएंगे वो हम आपको ज़रूर आप तक डिटेल्स उसकी पहुंचाएंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारे वीडियोस। और, और किसी जानकारी के लिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, शुक्रिया, अपना ख्याल रखिए, जय हिंद।